हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सभी लोग। The sun goes on a holiday के सेकंड पार्ट में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, तो चलिए आज इसमें हम पढ़ेंगे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कराएंगे। मीन क्या होगा कि इसमें हम क्वेश्चन आंसर पूरी तरीके से समझाएंगे आपको। आप सिर्फ गाइड से देख कर के यदि आप लिख लिए तो लिखने से कुछ नहीं होता है। यदि आप पाठ के अनुसार उसका आंसर अच्छे से समझ गए तो आपको कहीं से देखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए वीडियो को बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है रीडिंग कंप्रीहेंशन। रीडिंग कंप्रीहेंशन का मीनिंग होता है समझ बूझकर पढ़ना। कंप्रीहेंशन मतलब होता है समझना, बूझना, तो समझ बूझकर पढ़ना। Answer the following question. Answer means होता है उत्तर, फॉलोइंग मीन्स होता है निम्नलिखित और क्वेश्चन मीन्स होता है प्रश्न। इसकी मीनिंग मैं बोल दी हूँ, आप लिख लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है when the sun took a holiday, जब सूर्य ने छुट्टी लिया। When means जब, टूक लिया, हॉलीडे छुट्टी, सन मीन्स होता है सूर्य। तो जब सूर्य ने छुट्टी लिया, what did the following do, तो नीचे नीचे जो ये टेबल में दिया गया है ये little plant, flowers and leaves, trees, mother bird, bee, men, women and children. जब सूर्य ने छुट्टी लिया तब ये सब लोगों के साथ क्या हुआ, ये लोग क्या कमी महसूस किए, उसका आंसर देने के लिए इस टेबल में बोला गया है। तो what did the following do do निम्नलिखित जो नीचे लिखे हुए ये सारे लोग हैं उन्होंने क्या किया, what did क्या किया, क्या किया। Complete the table, complete means होता है पूरा करना, पूरा। तो टेबल पूरा करो, जो ये टेबल है उसमें पूरी तरी पूरा भरो कि इन्होंने क्या किया। पहला है लिटिल प्लांट। पाठ के अनुसार, लेसन के अनुसार आप याद कीजिए कि जब सूर्य चला गया था तब लिटिल प्लांट क्या कर रहा था, searched for the sun, searched for the sun. मैं पहले से इसमें लिख के रख ली हूँ, आप अच्छे से लिख लीजिएगा, आप समझ लीजिए, उसके बाद आप लिखना, समझ लीजिए। समझाने के लिए मैं आपको ये क्वेश्चन आंसर कवर करा रही हूँ, नहीं तो मैं क्वेश्चन आंसर कवर कराने का मेरा कोई मूड नहीं था। सर्च फॉर the सन, सूर्य की तलाश में थे। जब सूर्य चले गए, सूर्य चले गया तो लिटिल प्लांट क्या कर रहा था, सूर्य की प्रकाश को ढूंढ रहा था। फ्लावर्स एंड लीव्स, जो फूल और पत्तियां थी वो क्या हो गई, सूर्य के चले जाने से bent low to the ground, जमीन की ओर क्या हुई, नीचे झुक गई। ट्रीज, ट्रीज के साथ क्या हुआ, ट्री भी सन को मिस कर रहे थे, मिस्ड the सन, सन को मिस कर रहे थे। मदर बर्ड, मदर बर्ड क्या, मदर बर्ड को क्या कमी महसूस हुई, she was sad because she couldn't go out to find find food for them. For them यहाँ पास नहीं लिखा हुआ है, पूजा नहीं थी इसलिए लिखी नहीं हूँ। तो मदर बर्ड ने क्या किया, वह बहुत दुखी हो गई थी, because क्योंकि वह अपने बच्चों के खाने की तलाश में बाहर नहीं जा सकती, अपने बच्चों के लिए खाना लाने की तलाश में बाहर नहीं जा सकती थी। She was sad because she couldn't go out to find food for them. वह अपने बच्चों के लिए खाना तलाश के लिए बाहर नहीं जा सकती थी। ये गाइड से आप अच्छे से देख के लिख लीजिएगा, सिर्फ वीडियो को देख कर। क्या बी बी मीन्स मधुमक्खी होता है, तो मधुमक्खी के साथ ए, क्या हुआ? कुडंट फाइंड एनी हनी, उसे किसी भी प्रकार का कोई हनी नहीं मिला, कोई शहद नहीं मिला। Because, क्यों नहीं मिला? Because the flower didn't bloom. अब सूर्य के प्रकाश के बिना ये फूल और पत्तियां और नहीं खिली थी, फूल पत्तियां नहीं खिली थी, नहीं फूली थी। जो ये फूल थे फ्लावर डिडंट ब्लूम, वो खिला हुआ नहीं था, तो इसलिए उसे ये हनी शहद नहीं मिल सका। मेन वीमेन एंड चिल्ड्रन, पुरुष, महिलाएं और बच्चे, बच्चों ने क्या किया सूर्य के जाने के बाद? They all stopped working, वे सभी अपने पूरे काम करना, वे सभी अपना काम करना रोक दिए। तो मेन वीमेन एंड चिल्ड्रन के साथ क्या हुआ कि वे सभी अपना काम करना रोक दिए। चलिए सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन है give the words used in the story for home. Home के लिए कहानी में, कहानी में ना, गिव the words शब्द दीजिए, used in the story, story means कहानी, कहानी में प्रयोग किए गए, कविता कहानी में प्रयोग किए गए फॉर होम, होम के लिए यूज किए गए शब्दों को दीजिए। तो कविता में आप याद कीजिए किसके किसके लिए उनके घर का यूज़ किया गया है, मतलब घर किसके किसके घर का you, use हुआ था, किसका किसका घर बताया गया था स्टोरी में। तो नेस्ट फॉर बर्ड्स, बर्ड्स के लिए नेस्ट का उपयोग, मतलब चिड़ियों का घर क्या था, नेस्ट था, घोंसला था। हाइव फॉर बीस, मधुमक्खियों के लिए छत्ता प्रयोग किया गया, उनका घर है, बीस के छत घर है। अबॉट फॉर the सन, सूर्य के लिए अबॉट का प्रयोग किया गया। ठीक है, तो इस सेकंड क्वेश्चन की यही आंसर होगा। आप अच्छे से जब दो तीन बार देख करके आप अपने लेसन को पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि घर किस किस के लिए प्रयोग किया गया था। तो बर्ड, बीस और सन के लिए प्रयोग किया गया था। थर्ड क्वेश्चन है, what did the sun feel when he looked down. What did the sun, सूर्य ने क्या किया, सूर्य को कैसा महसूस हुआ। When he looked down, जब सूर्य ने नीचे देखा उसे कैसा महसूस हुआ। तो सूर्य जब नीचे देखता है तो वो क्या क्या देखता है। He felt very sorry, वह बहुत अफसोस महसूस करता है, दुखी महसूस करता है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी क्या हो गई थी, the earth seemed lifeless, पृथ्वी जीवन रहित हो गई थी, मतलब जीवन उसमें खत्म हो चुका था पृथ्वी पर। He decided, फिर उसने क्या सोचा, he decided to stop his holiday and start shining again. तो इसने फिर उसने सोचा सूर्य ने कि वह अपना छुट्टी मनाना बंद कर देगा और वो पुनः चमकना शुरू कर देगा। ठीक है, पुनः चमकना शुरू कर देगा। चौथा क्वेश्चन की ओर चलते हैं। The author said that everyone began to work on the earth because. The author, author means होता है लेखक, कवि, लेखक। सेड that everyone, लेखक हर कोई से कह, हर किसी से कहा, began to work on the earth, पृथ्वी पर काम करना शुरू किए, ऐसा ऑथर ने कहा। Because, क्यों कहा ऑथर ने ऐसा क्यों कहा कि सब कोई पृथ्वी पर काम करना शुरू कर दिए? Because, क्योंकि, क्यों कहा, इसका क्योंकि का आंसर देना है कि ऑथर ने क्यों कहा कि हर कोई पृथ्वी पर अपना काम करना शुरू कर दिए। जब सूर्य उग गया पृथ्वी पर, the sun started shining, पृथ्वी पर क्या हो गया, सूर्य चमकना शुरू हो गया। सेकंड थिंग क्या हुआ, the pla the plants grew, पौधे बढ़ना शुरू हो गए। फ्लावर्स ब्लूम्ड, फूल खिलना शुरू हो गए। Bees and birds started singing, जो मधुमक्खी और चिड़िया थी वो गाना गाना शुरू कर दिए। वाइंड ब्लो, हवा चलना शुरू हो गया। तो वो ऑथर ने हर कोई से, मतलब ऑथर का क्या कहना है कि पृथ्वी पर सभी लोगों ने काम करना शुरू कर दिया। जब सूर्य आया तो पृथ्वी पर ये सारे काम करना, ये सारे घटनाएं होना शुरू हो गए। चलिए अगला क्वेश्चन आंसर सॉल्व हो गया। अब चलिए चलते हैं वोकेबुलरी की तरफ। वोकेबुलरी मीन्स होता है शब्दकोश। Write the opposites of the given words in the beehive. One is done for you. Write the opposite, उल्टा लिखो, फॉर गिवन वर्ड्स दिए गए, जो ये वर्ड्स दिए गए हैं डिब्बे में, इनके उल्टा शब्द लिखना है। ठीक है, ध्यान से पढ़िएगा। इसको बड़ा करने के लिए मैं पोज, इसको बड़ा करने के लिए मैं ज़्यादा जूम नहीं की हूँ वीडियो को। तो राइट the opposite word, जो ये डिब्बे में लिखे हुए वर्ड हैं इनके अपोजिट उल्टा वर्ड लिखना है। ठीक है, जो ये मधुमक्खी का छत्ता, बीहाइव, बीहाइव मधुमक्खी का ये जो छत्ता है, इसमें भरना है इन वर्ड्स के अपोजिट वर्ड भरना है। ठीक है, तो चलिए मैं समझा देती हूँ। हालांकि लिखने तो आप अपने गाइड कुंजी से लिख सकते हैं, लेकिन मैं इसको समझा दूंगी, समझाने से ज़्यादा समझ में आएगा। ठीक है, तो हाई पहला वर्ड है, पहला डिब्बा में क्या लिखा है, हाई। हाई मीन्स क्या होता है, ऊंचा। लो पार्ट के अनुसार ही हमको भरना है। ठीक है, हाई मीन्स होता है ऊंचा, लो मीन्स होता है नीचा, टेक मीन्स होता है लेना, गिव मीन्स होता है देना। ठीक है, समझ में आ रहा होगा। ऑल मीन्स होता है सब, और ये इसका अपोजिट यहाँ पास आ जाएगा। एनी वन मीन्स होता है एक। ठीक है, एनी वन वन मीन्स होता है एक। डिसअपियर्ड मीन्स डिसअपियर्ड मीन्स क्या होता है? अदृश्य होना, और अपीयर मीन्स होता है दिखाई देना, ठीक है। राइज मीन्स होता है उगना और सेट मीन्स होता है अस्त होना। आउट मीन्स होता है बाहर, इन मीन्स होता है अंदर। हैप्पी मीन्स होता है खुश, सैड मीन्स होता है दुखी। Here means होता है यहाँ, there means होता है वहाँ। कम मीन्स होता है आना, गो मीन्स होता है जाना। इधर के सारे वर्ड के अपोजिट हो गए, अब इधर के वर्ड के करते हैं। काइंड मीन्स होता है दयालु और ये क्रूअल मीन्स होता है निर्दयी। काइंड मीन्स होता है दयालु, क्रूअल मीन्स होता है निर्दयी। डाउन मीन्स होता है नीचे, अप मीन्स होता है ऊपर। ओपन मीन्स होता है खुला, क्लोज मीन्स होता है बंद होना। डार्क मीन्स होता है अंधेरा, लाइट मीन्स होता है उजाला। स्टिल मीन्स होता है स्थिर, मूव मीन्स होता है गति, मच मीन्स होता है अधिक और ये अ फ्यू मीन्स होता है कम। गेन मीन्स होता है पाना, लॉस मीन्स होता है हानि या खोना। स्टार्ट मीन्स होता है शुरू करना और एंड मीन्स होता है अंत। I hope friends आपको हमारी ये क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने हर फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए ताकि उनकी ये टॉपिक वाइज वीडियो है, टॉपिक वाइज उनकी SYLLABUS वाइज वीडियो अधिक से अधिक कंप्लीट हो। और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको और किस किस विषय पर वीडियो चाहिए। हालांकि मैं इधर के तो गणित और इंग्लिश पर भी वीडियो बनाऊंगी। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करने कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही प्रत्येक वीडियो लेक्चर सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुंचे, इसके लिए आप ज़रूर सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए धन्यवाद।